Hello friends, welcome to Success Mantra. आज के इस वीडियो में हम उत्तर प्रदेश पीसीएस प्री परीक्षा के सामान्य अध्ययन के कुछ क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे और ये क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होंगे। सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चन है, जीएस का पोर्शन है, तो आप देख रहे होंगे प्रीवियस ईयर में पूछे गए ये क्वेश्चन है। तो इसमें करंट क्वेश्चंस भी आते हैं, लेकिन मैंने इन इस सेशन में उन्हीं क्वेश्चंस को लिया है जो आपके ऐसे क्वेश्चन हैं जो कभी भी पूछे जा सकते हैं, उसमें करंट के क्वेश्चन नहीं होंगे। तो जो करंट के क्वेश्चन थे वो उनको मैंने स्किप कर दिया है क्योंकि पुराना पेपर है और आज से लेकर के हम लोग कंटिन्यू टेन अक्टूबर तक इस सेशन को चलाएंगे, जिससे जो भी ग्यारह अक्टूबर को आप लोगों का एग्ज़ाम है उस उस एग्ज़ाम के लिए आपकी प्रिपरेशन अच्छी रहे। तो जो पहला क्वेश्चन है वो है मैनोमीटर के द्वारा किसकी माप की जाती है, ये आपको देखना है और बताना है कि कौन सा इसका ऑप्शन सही होगा। तो देखिए जो मैनोमीटर होता है, मैनोमीटर एक यंत्र होता है और इससे किसकी माप की जाती है इसका आंसर आपको बताना है। ज़्यादा टाइम टेकिंग बिल्कुल भी मत लीजिएगा। तो इसका जो आंसर सही होगा वो होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए गैसों का दाब। जो मैनोमीटर होता है उससे गैसों का दाब और गैसों का घनत्व मापा जाता है। ओके, अगला क्वेश्चन, भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो इसके लिए कौन सा आंसर सही होगा? आप लोग देख करके इसको फटाफट से इसकी आंसरिंग करें। भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो भारत की जो पर्वत सर्वोच्च पर्वत श्रेणी है वो है K two Godwin Austen, option A. देखिए जो भारत की सर्वोच्च पर्वत श्रेणी है के टू गॉडविन ऑस्टिन, इसकी ऊंचाई इसके बेस से, इसकी सतह से आठ हज़ार छः सौ ग्यारह, आठ हज़ार छः सौ ग्यारह मीटर है। ठीक है, ये पर्वत शिखर जो है ये नेपाल तिब्बत में स्थित है। विश्व की सर्वोच्च पर्वत चोटी एवरेस्ट से ये मात्र दो सौ सैंतीस मीटर नीचे है। ठीक है, तो ये आपको क्लियर हो गया होगा। अगला क्वेश्चन है, हेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हेनसांग जो था बताइए, चंद्रगुप्त द्वितीय के, सम्राट हर्ष के, चंद्रगुप्त मौर्य के या चंद्रगुप्त प्रथम के? तो हेनसांग आया था सम्राट हर्ष के शासनकाल में। आपको ऐसे याद रखना है, हा से हर्षवर्धन और हा से हर्ष। तो जो हर्ष है और हेनसांग, हा से हर्षवर्धन और हा से हेनसांग, तो हर्षवर्धन हेनसांग के शासनकाल में भारत जो हर्षवर्धन का सम्राट हर्षवर्धन था, उनका शासनकाल था, उसी समय ह्वेनसांग भारत आया था, जो कि छः सौ उनतीस ईस्वी के आसपास का समय था और ये सोलह वर्षों तक इसने भारत में निवास किया। ये जगह जगह के स्थानों से यात्रा की और इसके साथ ही इसने नालंदा विश्वविद्यालय में छः वर्षों तक रहकर शिक्षा भी प्राप्त की, ठीक है। और इसने अपने भ्रमण वृत्तांत शी यू की नाम से प्रसिद्ध है। जो ह्वेनसांग है, ह्वेनसांग का भ्रमण वृत्तांत को शी यू की नाम से जाना जाता है, जिसमें उसने एक सौ अड़तीस देशों का वृत्तांत बताया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थ्री आज का क्वेश्चन है, ह्वेनसांग किसके शासनकाल में भारत आया था? ये आपको क्लियर हो गया होगा, तो यही क्वेश्चन दो बार रिपीट हो गया है, तो आंसर इसका ऑप्शन बी है। अगला क्वेश्चन देखिए, विधि विश्वविद्यालय कहाँ पर स्थापित किया गया? केरल में, त्रिवेंद्र में, नई दिल्ली में या बेंगलोर में? विधि विश्वविद्यालय स्थापित किया गया था बेंगलोर में। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन भूकंप मापी यंत्र है? कैस्कोग्राफ, सिस्मोग्राफ, रेन गेज या गीगर काउंटर? तो भूकंप मापी जो यंत्र है वो कहते हैं सिस्मोग्राफ, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन, भारतीय संघ में रजवाड़ों का विलय सबसे अधिक किस सन में हुआ था? भारतीय संघ में रजवाड़ों का विलय सबसे अधिक किस सन में हुआ था? तो इसका आंसर होगा उन्नीस सौ अड़तालीस, नाइनटीन फोर्टी एट। किसी लिफ्ट में बैठे हुए व्यक्ति को अपना भार कब अधिक मालूम पड़ता है? जब लिफ्ट त्वरित गति से नीचे आ रही हो, जब लिफ्ट त्वरित गति से ऊपर जा रही हो, समान वेग से नीचे आ रही हो या समान वेग से ऊपर जा रही हो। तो इसके लिए आंसर सही होगा ऑप्शन ए, जब लिफ्ट त्वरित गति से नीचे आ रही होती है तभी व्यक्ति को अपना भार सबसे अधिक मालूम पड़ता है। अगला क्वेश्चन, बाबर की इब्राहिम लोदी पर विजय का कारण क्या था? बाबर की इब्राहिम लोदी पर विजय का कारण क्या था? तो आंसर सही होगा ऑप्शन सी, कुशल नायक। देखिए, जो बाबर की इब्राहिम लोदी पर विजय हुई थी ये 23 अप्रैल 1526 को जब पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच में, तो बाबर ने इब्राहिम लोदी को परास्त कर दिया था, ठीक है। उस समय उसका कुशल नेना जो नेतृत्व था, कुशल सेना नायक उसने जो नेतृत्व किया था वो बहुत ही अच्छा था, इसलिए उसने विजय प्राप्त की थी। अगला क्वेश्चन, पेंगुइन चिड़िया कहाँ पाई जाती है? अफ्रीका में, दक्षिणी अमेरिका में, अंटार्कटिका में या उत्तरी अमेरिका में? तो आंसर सही होगा ऑप्शन सी अंटार्कटिका। पेंगुइन चिड़िया जो है ये ठंडे प्रदेशों में रहने वाली एक चिड़िया है, एक पक्षी है जो दक्षिणी महासागर और अंटार्कटिका महाद्वीप के बर्फीले भागों में पाई जाती है। फिर से सुन लीजिए, दक्षिणी महासागर एवं अंटार्कटिका महाद्वीप के बर्फीले भागों में पाई जाती है। अगला क्वेश्चन है, चैतन्य महाप्रभु किस संप्रदाय से संबंधित है? बौद्ध से, शैव से, वैष्णव से या सूफी से? तो चैतन्य महाप्रभु जो हैं वो वैष्णव संप्रदाय से संबंधित है। और इसके साथ ही चैतन्य महाप्रभु के जो जो थे वो कृष्ण मार्गी शाखा से संबंधित थे। ठीक, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। अगला क्वेश्चन, इनको आपको सुमेल करना है तो इसको सुमेल कीजिए। तो देखिए जो बाल विवाह का अंत है ये किसने किया था? बाल विवाह का अंत किसने किया था? आप लोगों को थोड़ा सा टाइम दूंगी इसमें। तो इसके लिए जो आंसर होगा वो सही होगा ऑप्शन ए। ऑप्शन ए। देखिए जो बाल विवाह का अंत है वो किया था एम जी रानाडे ने, इसको हम ऐसे मिला लीजिए, एम जी रानाडे ने। इसके साथ ठगी प्रथा का अंत किया था कर्नल स्लीगेम ने। पिंडारियों का दमन ये किया था लॉर्ड हेस्टिंग्स ने। पुनर्विवाह, जो विधवा पुनर्विवाह था ये किया था ईश्वर चंद्र विद्यासागर। तो इस हिसाब से ऑप्शन ए सही होगा। अगला क्वेश्चन, समुद्र में घनत्व बढ़ता है तो ऐसे में लवणता तथा गहराई कम होती है, लवणता घटती है और गहराई बढ़ती है, लवणता बढ़ती है किंतु गहराई कम होती है, लवणता और गहराई दोनों बढ़ती हैं। तो इसके लिए जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, लवणता और गहराई दोनों बढ़ती हैं। समुद्र में घनत्व बढ़ता है तो लवणता और गहराई दोनों बढ़ती हैं। ठीक है, लवणता भी बढ़ती है और गहराई भी बढ़ती है, लेकिन ऐसा सब जगह नहीं होता क्योंकि जो उच्च अक्षांशीय क्षेत्र हैं वहाँ पर गहराई के साथ साथ लवणता की मात्रा में वृद्धि होती है। ठीक है, तो इसका आंसर सही होगा ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन था? Doctor Rajendra Prasad, doctor Bhimrao Ambedkar, doctor C Rajagopalachari या डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा। तो प्रारूप समिति के जो अध्यक्ष थे वो थे भीमराव अंबेडकर।
अगला क्वेश्चन, इसके साथ ही मैं आपको एक बात और बता दूं कि जो समिति थी, समिति को में सात सदस्य थे। कौन-कौन से थे? Doctor Bhimrao Ambedkar, N Gopal Swami Iyengar, A K Iyer, K M Munshi, Syed Mohammad Saadulla, N Madhav Rao और डी पी खेतान। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन 1920 में प्रारंभ हुआ था, बताइए यह कब समाप्त हुआ था? तो जो असहयोग आंदोलन था ये 1920 में तो आरंभ हुआ था, ठीक है, लेकिन इसका जो अंत हुआ था वो हुआ था 1922 में। अंग्रेजी प्रशासन को जो था उसके पूरे कामकाज को ठप करने के उद्देश्य से जो महात्मा गांधी थे उन्होंने 1920 में असहयोग आंदोलन शुरू किया था। और गांधी जी ने ये स्पष्ट निर्देश दिया था कि यदि प्रशासन में अंग्रेजों का सहयोग ना किया जाए तो अंग्रेजी प्रशासन पूरी तरीके से ढह जाएगा। ठीक, लेकिन इसी बीच क्या हुआ था कि गोरखपुर के चौरी चौरा गांव में 5 फरवरी को 1922 को भीड़ हो गई थी, इकट्ठी हो गई थी, तो पुलिस थाने में आग लगा दिया गया जिसमें 22 पुलिसकर्मी मारे गए। इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ था कि गांधी जी ने 12 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन वापस ले लिया था। ये वाला जो क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन अभी जो एग्ज़ाम हुआ था खंड शिक्षा अधिकारी का, उसमें ये क्वेश्चन पूछा गया था। देखिए प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो इनको रिपीट करना बहुत ज़रूरी होता है। अगला क्वेश्चन है, भारत छोड़ो आंदोलन कहाँ से शुरू हुआ था? तो जो भारत छोड़ो आंदोलन है ये शुरू हुआ था बम्बई से। ठीक है, 1942 में जो भारत छोड़ो आंदोलन था उसको कांग्रेस कार्यकारिणी ने अंग्रेजों से उन, उन एक उद्देश्य था कि अंग्रेजों को भारत छोड़ दे, अंग्रेज भारत छोड़ दे, तो अंग्रेजों का भारत छोड़ो का प्रस्ताव पास किया था। इसकी पुष्टि 8 अगस्त को हुई थी 1942 को। बम्बई के ग्वालियर टैंक मैदान में कांग्रेस कमेटी की बैठक की गई। इसी सभा में गांधी जी ने करो या मरो का नारा दिया था। यह आंदोलन एक बृहत जन आंदोलन भी बन गया था। ठीक है, तो 1942 में कहाँ से शुरू हुआ था? ये हुआ था बम्बई से। अगला क्वेश्चन, भारत का दक्षिणतम बिंदु कहाँ है? कन्याकुमारी, बड़ा निकोबार, लक्षद्वीप या मद्रास? तो भारत का दक्षिणतम बिंदु जो है वो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह का ग्रेट निकोबार में स्थित है। इसे इंदिरा पॉइंट भी कहा जाता है। ठीक है, इंदिरा पॉइंट दक्षिणतम बिंदु ध्यान रखना है, इंदिरा पॉइंट, पिग्मेलियन पॉइंट आदि नामों से जाना जाता है। दक्षिणतम बिंदु जो है वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह के ग्रेट निकोबार में स्थित है। इसे इंदिरा पॉइंट कहते हैं।
पिगमेलियन पॉइंट भी कहा जाता है। तो यहाँ पर ये वाला आंसर सही होगा। अगला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में किस प्रकार की प्रशासन प्रणाली की व्यवस्था की गई? अध्यक्षात्मक, लोकतंत्रात्मक, संसदात्मक या अर्धलोकतंत्रात्मक? तो जो भारतीय संविधान है उसमें संसदात्मक शासन प्रणाली की व्यवस्था की गई है। आप लोग डेली इस सेशन को ज़रूर ज्वाइन करें, बहुत यूज़फुल होगा आप लोगों के लिए। 1988 के ओलंपिक खेल कहाँ हुए थे? तो 1988 के जो ओलंपिक खेल हैं ये हुए थे सियोल में, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन, हिंदी तथा फारसी दोनों भाषाओं का विद्वान था अकबर, तानसेन, अमीर खुसरो या बैरम खां? तो ऑप्शन सी अमीर खुसरो। ये जो थे ये संत सल्तनत कालीन कवि थे, लेखक थे, सूफी संत थे, ये बहुत विद्वान थे। इन्हें हिंदी का, फारसी का दोनों भाषाओं का विद्वान माना जाता है क्योंकि इन्हें बहुत विद्वता थी। इन्हें इन दोनों भाषाओं के मिश्रण से ही उसने हिंदवी उर्दू को जन्म दिया। ठीक है, अमीर खुसरो खुसरो ने ही उर्दू को जन्म दिया। अमीर खुसरो की जो प्रमुख रचनाएं हैं वो है लैला मजनू, शीरी फरहाद, मतला उल अनवर, खमशा, पंजगंज, आईने सिकंदरी। ठीक है, अमीर खुसरो ने बलबन से लेकर के गयासुद्दीन तुगलक के काल तक की घटनाओं को अपनी आंखों से देखा है। ये बात को ध्यान रखना है आपको। अगला क्वेश्चन है, जन गण मन की रचना किसने की? अरविंद घोष ने, बंकिम चंद्र चटर्जी ने, रविन्द्रनाथ टैगोर ने या सरोजनी नायडू ने? तो जो जनगण मन की रचना थी ये राष्ट्रगान है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने इसकी रचना की थी। ठीक है, और इस रचना का गायन लॉर्ड हार्डिंग जो गवर्नर जनरल बनकर 1910 में भारत आया था उसके स्वागत में 1911 में हुआ था। तो सबसे पहले जनगण मन का जो गायन है वो 1911 में हुआ था। किसके स्वागत में हुआ था? तो गवर्नर जनरल जो लॉर्ड हार्डिंग थे उनके स्वागत में हुआ था। ठीक है, जो कि 1910 में भारत आया था। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है? तो भारत का नेपोलियन सम्राट बताइए, चंद्रगुप्त मौर्य को, चंद्रगुप्त द्वितीय, विक्रमादित्य को, अशोक महान को या समुद्रगुप्त को? तो भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त को। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई? तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सबसे पहले लखनऊ, मेरठ, कलकत्ता या कानपुर। तो ये क्रांति सबसे पहले शुरू हुई थी मेरठ से। देखिए, जो प्रथम भारतीय राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम हुआ था अठारह सौ सत्तावन में, इसकी शुरुआत 10 मई अठारह सौ सत्तावन को मेरठ से हुई थी। सैनिकों ने मेरठ से दिल्ली की ओर कूच किया था और बहादुर शाह जफर को बादशाह घोषित किया। ये ध्यान रखना है, बहादुर शाह जफ-, शाह जफर को बादशाह घोषित किया था। इसी विद्रोह के प्रमुख क्षेत्र लखनऊ, कानपुर, बरेली, इलाहाबाद, बनारस, झांसी, ग्वालियर, आगरा जो आरा है, भोजपुर, ये थे। तो अप्रैल अठारह सौ अट्ठावन तक अंग्रेजों ने इसे पूर्ण रूप से दबा दिया था। तो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से हुई थी? तो ये हुई थी मेरठ से। थोड़ा सा डिस्क्रिप्शन में आपको इसलिए बता रही हूँ ताकि आप लोगों को कुछ और भी पॉइंट याद हो जाएं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की निम्न में से कौन प्रथम महिला अध्यक्ष थी? विजयलक्ष्मी, इंदिरा गांधी, एनी बेसेंट या नलिनी सेना गुप्त। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी ऑप्शन सी एनी बेसेंट। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट होने का जो सबसे ज़्यादा गौरव प्राप्त है वो एनी बेसेंट को ही प्राप्त है। और ये उनको 1917 के जो कलकत्ता अधिवेशन हुआ था तो जो बाल गंगाधर तिलक थे उन्होंने इस बात का प्रयास किया था। ठीक है, उनके ही प्रयास से उन्हें ये उपाधि मिली थी, उपलब्धि मिली थी। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की निम्न में से कौन प्रथम महिला अध्यक्ष थी? ये आपको क्लियर हो गया है, ऑप्शन सी एनी बेसेंट। अगला क्वेश्चन, अंग्रेजों में, भारत में अंग्रेजों की सर्वश्रेष्ठता किस युद्ध से स्थापित हो गई थी? प्लासी के युद्ध से, बक्सर के युद्ध से, वांडीवाश के युद्ध से या अर्काट के युद्ध से? तो ऑप्शन सी, ऑप्शन बी होगा बक्सर के युद्ध से। ठीक है, बक्सर का युद्ध जब हुआ था उसी समय भारत में अंग्रेजों की सर्वश्रेष्ठता जो थी वो स्थापित हो गई थी, क्योंकि इस युद्ध में एक ओर अंग्रेजी सेना थी और दूसरी ओर मुगल थे, अवध के नवाब थे, बंगाल के नवाब थे, ये सभी एक तरफ थे। यह युद्ध प्लासी युद्ध के समान विश्वासघात इसमें नहीं हुआ था, लेकिन बक्सर के युद्ध के बाद अंग्रेजों का कोई भी प्रतिद्वंदी नहीं रहा था और अंग्रेज पूरी तरह से भारत में आ गए थे। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन विद्युत आचुंबकीय है?
निकिल, कोबाल्ट, क्रोमियम या तांबा। तो देखिए तांबा एक जो है ये विद्युत अचुंबकीय है क्योंकि इसमें सबल चुंबकीय क्षेत्र से निर्बल चुंबकीय क्षेत्र में परिवर्तित होने का गुण होता है। ठीक है, जैसे इस प्रकार का जो गुण होता है वो मरकरी में, सोना में, अल्कोहल में होता है। तो यहाँ पर इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी तांबा। अगला क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण क्या था? जन आक्रोश, सैनिक असंतोष, ईसाई मिशनरी का प्रबंध या ब्रिटिश समाज की नीति। तो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का प्रमुख कारण था ब्रिटिश साम्राज्य की नीति। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की? Doctor Rajendra Prasad, doctor Bhimrao Ambedkar, doctor Sachchidanand Sinha या मौलाना अबुल कलाम आजाद। तो संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता की थी option C doctor Sachchidanand Sinha ने। संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी 9 दिसंबर 1946 को, ये ध्यान रखना है आपको। इसके अस्थायी अध्यक्ष थे डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा और 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी सदस्य इसके स्थायी अध्यक्ष चुने गए थे। तो अगला क्वेश्चन है, मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या है? सार्वजनिक क्षेत्र एवं निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व, सार्वजनिक क्षेत्र एवं निजी क्षेत्र में प्रतिस्पर्धा, निजी क्षेत्र पर विशेष बल या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो आंसर सही होगा इसका ऑप्शन ए, सार्वजनिक क्षेत्र एवं निजी क्षेत्र का सह अस्तित्व। अगला क्वेश्चन, सिंदूर का रासायनिक नाम क्या है? Calcium carbonate, sodium chloride, triplumbic tetroxide, potassium nitrate. तो ऑप्शन सही है ऑप्शन सी, ट्राइप्लाम्बिक टेट्रोक्साइड। अगला क्वेश्चन, ऑप्शन ए क्रोमियम और निकेल। अगला क्वेश्चन है, मध्यरात्रि का सूर्य दिखाई देता है दक्षिणी ध्रुव पर, उत्तरी ध्रुव पर, भूमध्य रेखा पर या कर्क रेखा पर। तो इसके लिए जो आंसर है वो होगा ऑप्शन बी, उत्तरी ध्रुव पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1928 ईस्वी में साइमन कमीशन भारत में किस उद्देश्य से आया था? शिक्षा के सुधार के लिए, कृषि के क्षेत्र में सुधार के लिए, प्रशासनिक सुधार के लिए या सैनिक क्षमता में मूल्यांकन के लिए। तो इसका जो आंसर है वो होगा आप लोग भी अटेम्प्ट करिए और जल्दी से इसको अटेम्प्ट करिए ताकि आप लोगों को काफ़ी प्रिपरेशन के लिए काफ़ी आप लोग प्रिपेयर हो सके। तो आंसर सही होगा ऑप्शन सी, प्रशासनिक सुधार के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी की सभ्यता को आर्यों से पूर्व रखे जाने का महत्वपूर्ण कारण क्या है? लिपि, नगर नियोजन, तांबा या मृदभांड? तो आंसर सही है ऑप्शन सी, तांबा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम बार रेल कब चली थी? अठारह सौ चौवन में, अठारह सौ तिरपन में, अठारह सौ पचपन या अठारह सौ छप्पन? तो आंसर इसका सही होगा अठारह सौ तिरपन। देखिए, जो भारत में सबसे पहली रेल चली थी बम्बई से थाने के बीच में चली थी। उस समय भारत का गवर्नर जनरल लॉर्ड डलहौजी था, जबकि इंग्लैंड में अठारह सौ पच्चीस से ही Railway का परिचालन शुरू हो गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? तेईस जनवरी उन्नीस सौ पचास, छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास, पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस या छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास। तो भारतीय संविधान कब लागू हुआ था? छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास। यहाँ पर पचास है, ये ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एड्स वायरस, यहाँ पर इसका आंसर आ गया है तो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि eight AIDS virus H T L V third की खोज किसने की थी? तो option A Robert Roberts Gallo ने। और सतह से सतह पर मार करने वाली भारतीय रक्षा मिसाइल कौन सी है? नाग, त्रिशूल, आकाश या पृथ्वी? तो आंसर सही होगा इसका पृथ्वी। अगला क्वेश्चन, अंग्रेजों ने अपनी प्रथम फैक्ट्री कहाँ पर स्थापित की थी? कलकत्ता में, भड़ौच में, सूरत में या अहमदाबाद में? तो आंसर सही होगा ऑप्शन ए, ऑप्शन सी सही होगा इसका, ऑप्शन सी सूरत। अगला क्वेश्चन, ब्रह्मपुत्र नदी का बहाव क्षेत्र है? ऑप्शन ए तिब्बत, बांग्लादेश और भारत। अगला क्वेश्चन, कर्क रेखा किस राज्य से होकर गुजरती है? तो कर्क रेखा गुजरती है ऑप्शन सी बिहार। देखिए कर्क रेखा जो है ये गुजरात से, एक तो भारत के ये बीचों बीच से होकर के गुजरती है, इसके साथ ही गुजरात से, राजस्थान से, मध्य प्रदेश से, बिहार से, पश्चिम बंगाल से, त्रिपुरा से, मिजोरम से होकर के गुजरती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, निम्न में से किसे नोबेल पुरस्कार नहीं प्रदान किया गया था? तो इन्हें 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 प्रदान किया गया था, लेकिन एच जे भाभा हैं, इनको नहीं प्रदान किया गया था। एच जे भाभा एक बहुत ही महान वैज्ञानिक थे, लेकिन इनको ये पुरस्कार नहीं दिया गया था। और अगला क्वेश्चन है, भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार किसे है? तो भारतीय संघ के अंतर्गत किसी राज्य को मिलाने का अधिकार संसद को होता है, ठीक है, संसद को। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन अप्राक जो प्राकृतिक होता है, एक अप्राकृतिक ईंधन होता है, एक होता है प्राकृतिक ईंधन। तो जो प्राकृतिक ईंधन होता है वो होता है पेट्रोलियम। अगला क्वेश्चन, सती प्रथा का अंत किसके द्वारा किया गया था? सती प्रथा का अंत किसके द्वारा किया गया था? तो आंसर तो आप लोगों को दिख ही गया होगा, तो option A Lord William Bentinck. अगला क्वेश्चन, इसका उद्देश्य केवल यही है इस सेशन का कि आप लोगों का रिवीजन हो सके। 1911 ईस्वी में जब राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाई गई, उस समय भारत का वायसराय कौन था? तो जब 1911 में राजधानी कलकत्ता से दिल्ली लाई गई थी तो उस समय जो वायसराय था वो था लॉर्ड हार्डिंग। अगला क्वेश्चन, शक संवत कब प्रारंभ किया गया? अट्ठावन में, अठहत्तर में, 320 में या 606 में? तो आंसर सही होगा अठहत्तर में ईस्वी में। भारत की संविधान सभा में राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया गया? 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी, 23 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस, 25 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस या 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस? तो यहाँ पर जो आंसर है वो सही होगा ऑप्शन ए 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस। राष्ट्रीय ध्वज को सर्वप्रथम कब स्वीकार किया गया, इस बात को भी ध्यान रखना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, निम्न विदेशियों में से सबसे पहले कौन भारत आया था? तो आपने एक शॉर्ट फॉर्म पढ़ा होगा, पुत्र अड़ा डेट फंसा, तो सबसे पहले पुर्तगाली ही आए थे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, बाल गंगाधर तिलक निम्न में से किस पत्र का संपादन प्रारंभ करते प्रारंभ से करते थे? Maratha, Young India, Bombay Chronicle या केसरी? तो सर्वप्रथम से वो करते थे केसरी। केसरी का संपादन प्रारंभ से ही वो करते थे। और जो बाल गंगाधर तिलक थे ये गरम दल के नेता थे और एक राजनीतिक भी थे, एक पत्रकार भी थे। इन्होंने सर्वप्रथम मराठी भाषा में केसरी एक पत्र निकाला था, बाद में इन्होंने अंग्रेजी में मराठा निकाला था। सबसे पहले इन्होंने मराठी भाषा में निकाला था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? Pattabhi Sitaramayya, S N Banerjee, B D Savarkar, Gopal Krishna Gokhale. तो यहाँ पर जो आंसर है वो सही होगा Gopal Krishna Gokhale, option D Gopal Krishna Gokhale. Servant of India society जो भारत सेवक मंडल है उसकी स्थापना 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी। इसका जो उद्देश्य था ये भारत के लिए राष्ट्रीय प्रचारक तैयार करना था और संवैधानिक ढंग से भारतीय जनता के सच्चे हितों को प्रोत्साहन करना था। अगला क्वेश्चन है, संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट, इंदिरा गांधी, विजयलक्ष्मी पंडित या सरोजनी नायडू? तो यहाँ पर जो क्वेश्चन है वो है संयुक्त राष्ट्र संघ महासभा की प्रथम महिला थी ऑप्शन सी विजयलक्ष्मी पंडित। संयुक्त राष्ट्र संघ की प्रथम महिला अध्यक्ष थी विजयलक्ष्मी पंडित। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो प्लूटो, नेपच्यून, बृहस्पति या मंगल? तो सबसे बड़ा ग्रह है वो है बृहस्पति। अगला क्वेश्चन, किस ग्रह के चारों ओर वलय हैं? शनि, बृहस्पति, बुध या पृथ्वी? तो आंसर होगा ऑप्शन ए शनि। अगला क्वेश्चन, रक्त में लाल रंग निम्न में से किसके कारण होता है? प्लाज्मा, हीमोग्लोबिन, आरबीसी या डब्ल्यूबीसी? तो ऑप्शन बी सही होगा, हीमोग्लोबिन। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन मूल अधिकार के अंतर्गत नहीं आता है? स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार या शोषण के विरुद्ध अधिकार? तो ऑप्शन सी संपत्ति का अधिकार। देखिए जो संपत्ति का अधिकार है ये चवालीसवें संविधान संशोधन जब 1978 में हुआ था तो इसको मूल अधिकारों से हटा दिया गया था और इसको अब एक कानूनी अधिकार रखा गया है, ठीक है, अनुच्छेद 300 का में। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय में कौन ब्रिटिश गवर्नर जनरल था? Lord Dalhousie, Lord Canning, William Bentinck या लॉर्ड मेयो? जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था उस समय गवर्नर जनरल कौन था? तो इसका जो आंसर है वो होगा ऑप्शन बी लॉर्ड कैनिंग। अगला क्वेश्चन, गुलाम वंश का संस्थापक कौन था? इल्तुतमिश, अलाउद्दीन खिलजी, कुतुबुद्दीन ऐबक या बलबन? तो गुलाम वंश का संस्थापक था कुतुबुद्दीन ऐबक। नेक्स्ट क्वेश्चन, शिवाजी की राजधानी कहाँ पर थी? रायगढ़, सतारा, पुरंदर या तंजौर? तो शिवाजी की राजधानी थी रायगढ़। ऑप्शन ए सही होगा, रायगढ़। ये जब रायगढ़ स्थापित किया था उस समय क्या हुआ था, 1674 में ये जो शिवाजी थे उन्होंने अपने राज्य की राजधानी रायगढ़ में स्थापित किया था और बनारस के प्रसिद्ध विश्वेश्वर उर्फ नागभट्ट ने उनका राज्याभिषेक किया था। जो राज्याभिषेक किया था वो नागभट्ट ने ही किया था। बीसीजी का टीका निम्न में से किसमें लगाया जाता है? निमोनिया में, काली खांसी में, टिटनेस में या टीबी में? तो ऑप्शन डी सही होगा, टीबी में। अगला क्वेश्चन, संविधान सभा का गठन कब हुआ था तो बताइए। नवंबर 1946, दिसंबर 1948, नवंबर 1950 या दिसंबर 1951। तो संविधान सभा का गठन हुआ था, आप लोग जल्दी से इसे अटेम्प्ट कीजिए। ऑप्शन सही होगा ए, नवंबर 1946। गठन की बात हो रही है, ठीक है। तो गठन हुआ था 9 दिसंबर 1946 को। अगला क्वेश्चन है, भारत की संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कब शुरू हुआ था? तो जो संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन है ये हुआ था 1946। अगला क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का संस्थापक कौन था? A O Hume, S N Banerjee, W C Banerjee या विलियम टेरी। तो इसके लिए जो आंसर है वो सही होगा option A, A O Hume, A O Hume, ठीक है। अस्थियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? ओरोलॉजी, ऑस्टियोलॉजी, यस, सेरेमोलॉजी या जियोलॉजी। तो इसके लिए जो आंसर सही होगा वो होगा ऑप्शन बी, अस्थियों का अध्ययन किया जाता है osteology. Next question, question number, तो फ्रेंड्स ये इतने ही क्वेश्चंस थे और आप लोगों के लिए इतने क्वेश्चंस जो कि जनरल से मैंने इनको कलेक्ट किया था, जनरल जनरल स्टडी के सारे क्वेश्चंस थे, प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस थे। तो मैंने सोचा आप लोग इसे रिवाइज़ कीजिए क्योंकि कई क्वेश्चंस रिपीट हो जाते हैं, तो प्रिपरेशन के लिए आप लोगों के लिए काफ़ी अच्छे रहेंगे। दस दिन का समय है, दस दिन डेली आपके लिए इसी तरह से प्रीवियस ईयर में पूछे गए क्वेश्चंस मैं आपके लिए करवाती रहूँगी। तो आप लोग सेशन को ज्वाइन ज़रूर करें, ज़रूर ज्वाइन करें। और अगर नोटिफिकेशन नहीं मिलता है तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद वीडियो को लाइक, शेयर और बेल नोटिफिकेशन ज़रूर एक्टिव कर दें, जिससे सारे नोटिफिकेशंस आपके पास तक पहुंचते रहें।